गांधी दर्शन की क्लास में स्वागत, अभिनंदन, इस्तकबाल, खुशामदीद। प्रिंस ऑफ वेल्स के भारत आगमन के साथ ही जो विरोध प्रारंभ हुआ, उसकी ज्वाला संपूर्ण देश में धधक चुकी थी और इसके उपरांत ब्रिटिश भारतीय सरकार बहुत <clears throat> स्ट्रिक्ट हो चुकी थी और बड़े-बड़े नेताओं को पकड़ पकड़ करके जेल में ठूसा जाने लगा, जिसके विरोध स्वरूप विद्रोह की जो आग है धीरे-धीरे और तेज तरीके से सुलगनी शुरू हो गई। इसी दरमियान अहमदाबाद में राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। फ्रांसीसी क्रांति की तरह जैसा सत्रह सौ नवासी की फ्रांस की क्रांति के दौरान विधान परिषद का अधिवेशन बुलाया गया, जिसके कारण से वो इतना दीर्घ गंभीर अधिवेशन हुआ फ्रांसीसी विधान परिषद का कि उसका फ़ायदा फ्रांस के क्रांतिकारियों को मिला। ठीक उसी प्रकार से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अहमदाबाद अधिवेशन है, जो इस असहयोग आंदोलन की सुलगती आग के बीच में हो रहा था, वैसा ही गंभीरता के साथ शुरू हुआ। उस समय हाल ही में कांग्रेस के सभापति को कैद किया गया था, अतः विचार विमर्श भरसक संक्षिप्त ही हुए। असहयोग की नीति का एक बार फिर जोरदार समर्थन किया गया। स्वयंसेवक दल में नाम लिखाने और जेल जाने के लिए सभी भारतीयों का आह्वान किया गया। कांग्रेस ने भारत में सब जगह सभा समिति करने को कहा। यह भी जाहिर किया गया कि कानून भंग करने में उनका विश्वास है। कहा गया कि यह आंदोलन सशस्त्र क्रांति से कम शक्तिशाली तो है ही नहीं, मानवता के पक्ष से और अधिक ऊंचे दर्जे का है। कांग्रेस ने ये निर्देश भी दिया कि अहिंसा नीति में समुचित रूप से जनता के दीक्षित होते ही यह आंदोलन आरंभ किया जाएगा। अधिवेशन खत्म होने के पहले ही अधिकांश सदस्य गिरफ्तार हो सकते हैं, इस आशंका से कांग्रेस ने अपने सारे अधिकार गांधी जी को सौंप दिए।
वस्तुतः उन्हें अधिनायक के पद पर बैठा दिया गया, यानी कि सारे निर्णय वो स्वयं करे। इस प्रकार का पद और प्रतिष्ठा गांधी जी की हो चुकी थी। उन्हें यह भी अधिकार दिया गया कि ज़रूरत पड़ने पर वे अपना उत्तराधिकारी स्वयं चुन सक, सकेंगे। कांग्रेस ने उन्हें भारतीय राजनीति का एकमात्र नेता बना दिया। एक शर्त ज़रूर रखी गई कि राष्ट्रीय लक्ष्य में हेर फेर न कर सकेंगे और कांग्रेस समिति की अनुमति के बिना सरकार के साथ समझौता नहीं कर सकेंगे। इस ख्याल से कि भारत और भी जल्दी संपूर्ण स्वाधीनता प्राप्त कर सके, विधानसभा के कुछ लोगों ने, विधानसभा के कुछ लोगों ने हिंसात्मक नीति ग्रहण करने का प्रस्ताव रखा था। यद्यपि गांधीवादी अधिकांश सदस्यों ने हिंसा का विरोध किया। यानी गांधी जी और उनकी जो पूरी टीम थी, उनका जो दल था, वो बिल्कुल पूरी तरह से अहिंसक आंदोलन करने में विश्वास करता था और उनके कद और उनके इस योजना के कारण ही संपूर्ण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में एक मत से ये प्रस्ताव पारित किया गया कि गांधी जी जैसा कहे, जैसा चाहे, वैसा ही भविष्य में होगा। बाद के कुछ हफ्तों में भारत में प्रबल उत्साह की आंधी बहती रही। चालीस हजार स्त्री पुरुषों ने प्रसन्नतापूर्वक जेल यात्रा की। ओहो, चालीस हजार लोगों ने असहयोग आंदोलन के अंतर्गत अपने आप को समर्पित कर दिया और वो सब जेलों में डाल दिए गए। उनके पीछे और भी हजारों हजार नर नारी थे जो अपने विश्वास का प्रदर्शन करने के लिए सिर्फ ठीक मुहूर्त की प्रतीक्षा कर रहे थे। गांधी एक बार फिर जनता को कानून तोड़ने का आदेश देने को तैयार हुए। बम्बई प्रदेश का बारदोली नामक स्थान, जो आजकल गुजरात में है, बम्बई प्रदेश का बारदोली नामक स्थान इस अर्थ में आदर्श है कि वहाँ हमेशा गांधी के आदर्श आदेशों का सफलतापूर्वक पालन हुआ था। निश्चय हुआ कि आंदोलन के आरंभ का प्रथम संकेत वहीं से दिया जाएगा, यानी बारदोली से दिया जाएगा। सन 1922 की 9 फरवरी को गांधी जी ने एक खुली चिट्ठी के द्वारा वायसराय को इसकी प्रथम सूचना दे दी। चिट्ठी में विनय का भाव तो था, लेकिन उसी में संग्राम की भी स्पष्ट घोषणा भी थी। पत्र में उन्होंने लिखा था, आंदोलन का मुख्य दायित्व उन्होंने स्वयं ही लिया है और जिस सरकार ने बोलने, लिखने और सभा समितियों के आयोजन की जनता की स्वतंत्रता पर निष्ठुरतापूर्वक आघात किया है, उसके विरुद्ध अहिंसक क्रांति का प्रथम चरण बारदोली में आरंभ होगा। गांधी ने लॉर्ड रीडिंग को सात दिनों का समय दिया, जिसके अंदर सरकार को अपनी नीति में परिवर्तन करना होगा। यदि सरकार ने ऐसा नहीं किया तो विद्रोह फूट पड़ेगा, जिसका आदेश दिया जा चुका है। पत्र अभी उन्होंने भेजा ही था कि गोरखपुर ज़िले के चौरी चौरा में एक ऐसी भयंकर घटना हो गई जैसी इसमें पहले कभी नहीं हुई थी। एक जुलूस में जा रहे लोगों पर पुलिस ने हमला कर दिया। बाद में जब जनता ने भी पुलिस पर हमला किया तो पुलिस ने गोली चलाई और थाने के अंदर जा छिपी। जब जनता ने थाने में आग लगा दी, थाने के अंदर बंद पुलिस वाले वालों ने व्यर्थ ही दया की भीख मांगी, लेकिन उन्हें जलाकर मार डाला गया। पहल पहले पुलिस की ओर से हुई थी और इस हत्याकांड में असहयोग के स्वयं सेवकों ने कोई हिस्सा नहीं लिया था। इसी से इस मामले में गांधी के लिए अपने को दोषी मानने का कोई कारण नहीं था, लेकिन वे तो सारे देश के विवेक हो गए थे। कोई भी भारतीय कोई दुष्कर्म करे तो वे आकर उसके हृदय में लगता था। अपने देशवासियों के समस्त पापों को उन्होंने अपने कंधे पर ले लिया था। इस घटना से वे इतने दुखी हुए कि उन्होंने तत्काल आंदोलन को दूसरी बार स्थगित कर दिया। गोया कि उन्हीं के आदेशों से अभी अभी आंदोलन शुरू हुआ था। बम्बई के दंगे के मुकाबले इस बार की घटना उनके लिए और कष्टकर हुई। सिर्फ कुछ ही दिन पहले तो उन्होंने वायसराय को चुनौती का पत्र भेजा था। अब उसे वापस लेना क्या हास्यास्पद नहीं होगा? उनके अहंकार ने, जिसे वे शैतान कहते हैं, उसे लौटाने से उन्होंने मना कर दिया और इसी कारण उन्होंने खास तौर से उसे लौटा देने का निश्चय किया। सन 1922 की 16 फरवरी को यंग इंडिया में उनके जीवन का एक वह अद्भुत दस्तावेज प्रकाशित हुआ, चौरी चौरा का पाप, जिसका मूल अंग्रेजी में था the crime of Chauri Chaura. उन्होंने जनता के सामने निश्चल रूप से अपना दोष स्वीकार किया। ऐसी पीड़ा की घड़ी में भी उन्होंने लेख का आरंभ बड़े प्रसन्न व्यक्ति की तरह किया था। उनको इस तरह लांछित किया, इसके लिए उन्होंने ईश्वर को धन्यवाद दिया। मेरे प्रति ईश्वर की कृपा का अंत नहीं है। इस बार तीसरी दफ़ा उन्होंने मुझे बतलाया कि भारत में अभी अहिंसा और सत्य का वातावरण नहीं बना है। केवल अहिंसा और सत्य की नीति ही जनता के कानून भंग आंदोलन को युक्ति संगत बना सकती है और आंदोलन को मैं केवल इसी कारण सर्वसाधारण के लिए उपयोगी बनाना चाहता हूँ कि वे भद्र, नम्र प्रज्ञा पर प्रतिष्ठित और स्वेच्छा प्रेरित स्वेच्छा प्रेरित होगा। हिंसा अथवा पाप के मार्ग पर नहीं, वह सदा प्रेम के मार्ग पर ही चलेगा। सन 1919 में जब ईश्वर ने मुझे इस प्रकार सावधान किया था, जब रोलेट कानून के विरुद्ध विद्रोह हुआ था तो अहमदाबाद, बीरमगाम और खेड़ा ने गलती की थी। गलती अमृतसर और कसूर में भी हुई। तब मैंने अपने को सुधारा, अपनी भूल को हिमालय जैसी भूल कहकर स्वीकार किया और ईश्वर तथा मनुष्य के सामने विनयावनत हुआ। मैंने केवल जनता के कानून भंग आंदोलन को ही नहीं, अपने आंदोलन को भी बंद कर दिया। दूसरी बार मुझे वे चेतावनी बम्बई की घटनाओं के समय मिली। ईश्वर ने मुझे जिस, जिनका आँखों देखने वाला गवाह बनाया था, बारदोली में जो कानून भंग आंदोलन शुरू होने जा रहा था, उसे मैंने बंद किया। उस बार मुझे अपना <clears throat> उस बार उसे मुझे अपना अपमान की चोट ज़्यादा गहरी लगी थी, लेकिन उससे मेरा भलाई हुआ। उस विलंब से भारत को लाभ हुआ, इसमें मुझे संदेह नहीं है। यह इसी प्रकार प्रमाणित हो सका है था कि भारत सत्य और अहिंसा का प्रतिनिधि है, लेकिन जो सबसे कड़वा अपमान है वे आज का है। चौरी चौरा के माध्यम से ईश्वर की आवाज़ साफ सुन पड़ती है। भारत जिस क्षण अहिंसा के माध्यम से स्वतंत्रता के सिद्धांत पर चढ़ने चला था, ठीक उसी क्षण जनता के द्वारा इस तरह हिंसा का आश्रय लेना अशुभ की सूचना देता है। देश में ऐसे हिंसात्मक कार्यों के दमन का भार असहयोगियों को लेना पड़ेगा। भारत के गुंडों को जब तक पूरी तरह कब्जे में न कर लिया जाएगा, तब तक हिंसा का दमन संभव नहीं होगा। तो ये बहुत ही मार्मिक और बहुत ही वास्तविकताओं के ऊपर कसा हुआ सत्य गांधी जी ने आ, यंग इंडिया के अपने लेख में लिखा और बहुत ही मजबूरी में उन्होंने इस आंदोलन को आ, वापस लेने की घोषणा की। तेरह फरवरी को उन्होंने बारदोली में कांग्रेस कार्यकारिणी समिति की बैठक बुलाकर अपने संकट की बात कही। अनेक सदस्य उनके साथ सहमत नहीं हुए, लेकिन उन्होंने कहा उन्हें ईश्वर का आशीर्वाद मिला है, नहीं तो उनके सहकर्मी उनके प्रति इतनी सहानुभूति का भाव कैसे दिखलाते। उनकी दुविधा कहाँ है, ये उनके सहकर्मियों ने समझा है और उन्हीं के अनुरोध से उन्होंने कानून भंग आंदोलन को स्थगित करना स्वीकार किया है और सारे संगठन को अहिंसा के उपयुक्त वातावरण तैयार करने के लिए आमंत्रित किया है। गांधी ने कहा, मैं जानता हूं कि प्राय सारे उग्रवादी कार्यक्रम में जो आमूल परिवर्तन किया जा रहा है वह शायद राजनीतिक दृष्टि से बुद्धिमानी का काम नहीं है, लेकिन धर्म की दृष्टि से वे उचित और युक्ति संगत है, इसमें मुझे संदेह नहीं है। मेरे लांछना बौद्ध और दोष स्वीकार कर स्वीकार के द्वारा देश लाभान्वित होगा। सत्य और अहिंसा इन्हीं गुणों का मेरा दावा है। मैं किसी अतिमानुषिक शक्ति का अधिकारी नहीं हूँ, होना भी नहीं चाहता। जिस तरह किसी दिन मेरे शरीर का मांस नष्ट हो सकता है, वही मांस हमारे अत्यंत दुर्बल भाइयों के शरीर में भी है। इसलिए उन्हीं की तरह कभी मैं भी गलती कर सकता हूँ। मेरी शक्ति बहुत सीमित है, फिर भी असंपूर्णता के बावजूद उसने ईश्वर का आशीर्वाद पाया है। अपना दोष स्वीकार करके गंदगी को झाड़ से बुहारा जा सकता है। मैं अपना दोष स्वीकार कर सका हूँ, इसी से मैं अपने को और अधिक शक्तिशाली पा रहा हूँ। इस बार लक्ष्य को सफलता मिल, मिलनी चाहिए, क्योंकि उसने अन्य मार्ग ग्रहण किया है जो सीधे मार्ग से हमेशा दूर हटता जाना चाहता है। वह व्यक्ति कभी लक्ष्य तक नहीं पहुंच सकता। कुछ लोग मेरे विरोध में कहते हैं कि बारदोली में जो कुछ हुआ उसके साथ चौरी चौरा की क्रूरता का कोई संबंध नहीं है। इसके बारे में मुझे भी कोई संदेह नहीं है। देश के और लोगों की तुलना में बारदोली के लोग बड़े शांतिप्रिय हैं, लेकिन विशाल देश के मुकाबले में बारदोली में ही कितनी सी बारदोली है ही कितना सा। दूसरे इलाकों के पूरे सहयोग के बिना ही बिना तो उसका उद्योग सफल हो नहीं सकता। तो इस प्रकार से गांधी जी ने बहुत ही अपना जो बहुत ही दृढ़ सिद्धांत था, सत्य अहिंसा, उसके ऊपर अडिग रहे और चौरी चौरा नामक स्थान पर जो आ, पुलिस द्वारा बर्बरता के विरोध पुलिस थाने में आग लगा करके उनको जला दिया गया पुलिस वालों को, उस घटना से आहत होकर के उन्होंने इस बहुत ही महत्वपूर्ण और पूरे देश में फैल चुके असहयोग आंदोलन को बिल्कुल ही स्थगित कर दिया, जिससे हाँ उनको हानि तो हुई लेकिन वो अपने सिद्धांतों के ऊपर अडिग रहे। ऐसे थे हमारे गांधी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी। धन्यवाद। Professor Jalaluddin Kathat, S D government college Beawar.